जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है abc coaching YouTube channel में। इस वीडियो में क्लास एट विषय सामाजिक विज्ञान के most VVI important objective question देखने वाले हैं, जो कि आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो सभी छात्र अंत तक बने रहे और इस वीडियो में बताए गए सभी क्वेश्चन आंसर को अपने कॉपी में अच्छे से नोट कर लीजिए और एग्जाम से पहले इसको रिविजन भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए बच्चों, क्वेश्चन की ओर जाने से पहले आप इस वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो देखिए बच्चों, सबसे पहला क्वेश्चन आप हमारे अब आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं, लिखा है कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी। दोस्तों कांग्रेस की स्थापना जो है अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई, अठारह सौ पचासी, इसको आप लोग याद करिएगा। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि आधुनिक भारत का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन जो है उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को हुआ था। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि झारखंड की पहली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी है, तो कौन है? निक्की प्रधान। ठीक है, याद रखें इसका आंसर क्या हो जाएगा? निक्की प्रधान, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, देखिए एम्स्टर्डम एम्स्टर्डम ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन थे दोस्तों? जयपाल सिंह, ऑप्शन सी इसका जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? तो हॉकी का जादूगर जो है मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सती प्रथा पर रोक लगाने के लिए राजा राम मोहन राय ने क्या किया? तो दोस्तों उन्होंने क्या किया था कि स्त्रियों के प्रति जो है मानवता की भावनाओं को उभारने का प्रयास किया। लॉर्ड विलियम बेंटिंक को सती प्रथा समाप्त करने के लिए राजी किया और समाज को बताया कि भारतीय धर्मशास्त्र सती प्रथा के विरोधी है। इस प्रकार से दोस्तों उन्होंने ये सभी तीनों कारणों को बताया था, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही व सटीक आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, देखिए केशव चंद्र सेन ने बाल विवाह रोकने के लिए क्या क्या प्रयास किया? तो क्या प्रयास किया था? देसी बाल विवाह अधिनियम पारित किया। ठीक है, देसी बाल विवाह जो है अधिनियम पारित किए कराया। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, विश्व का सर्वाधिक वर्षा मानिसराम में होती है, यह किस राज्य में स्थित है? तो यह राज्य जो है कि ये मतलब मानिसराम जो है वह किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों आपको याद रखना है मेघालय में। ठीक है, ऑप्शन ए इसका जो है सही व सटीक आंसर होगा मेघालय। ठीक है, अगला सवाल है कि कोलार की खान, कोलार की खान विश्व की सबसे गहरी सोने की खान है, यह किस राज्य में स्थित है? यह जो है कर्नाटक राज्य में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन किस परियोजना के विरुद्ध में किया गया? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सरदार सरोवर परियोजना के विरुद्ध में किया गया। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, झारखंड के वन के अंतर्गत कितनी प्रतिशत भूमि आती है? तो दोस्तों उनतीस प्रतिशत जो है भूमि आती है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि विश्व का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक देश है, तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है विश्व का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक देश में से है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, संविधान द्वारा नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं? दोस्तों छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भारत देश गणतंत्र हुआ, तो भारत देश जो है कब गणतंत्र हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को गणतंत्र हुआ था। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, मंत्री परिषद कितने प्रति उत्तरदायी होता है, यानी किसके प्रति जो है उत्तरदायी होता है? मंत्री परिषद जो होता है वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो वो जो है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला है, शिक्षा का अधिकार कानून कब पारित हुआ या कब लागू किया गया? तो दोस्तों शिक्षा का अधिकार जो है चार अगस्त दो हज़ार नौ को जो है यह कानून बनाया गया और ये पारित किया गया था। ठीक है, यानी लागू किया गया था। ऑप्शन बी इसका आंसर होगा चार अगस्त दो हज़ार नौ को। अगला सवाल है कि भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक स्तंभ या अशोक चक्र। ठीक है, यानी कि इसका जो है अशोक स्तंभ है। ऑप्शन नंबर जो है सी सही आंसर होगा। अगला सवाल है, अच्छे विद्यार्थी के गुण नहीं है, तो अच्छे विद्यार्थी के गुण क्या नहीं है? जो विद्यार्थी झूठ बोलते हैं वो जो है उसके अच्छे विद्यार्थी होने का कोई गुण नहीं है। ठीक है, ये ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे ये पूछा गया था अच्छे विद्यार्थी के गुण नहीं है, तो इसका आंसर क्या था? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, दिया गया है कि प्रकृति हमें बहुत कुछ सिखाती है, नदी की धारा हमें सिखाती है। नदी की धारा हमें क्या सिखाती है? आगे बढ़ना सिखाती है। ठीक है, यानी कि कोई भी कठिनाई हो, कोई भी परेशानी हो, उसे जो है निवारण करते हुए आगे बढ़ने की जो है प्रेरणा देती है, आगे बढ़ने की जो है अ, अ, हमें सीख देती है, सिखाती है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चन आपको बताए हैं वे सभी क्वेश्चन भी आई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग एग्जाम से पहले अच्छे से तैयार कर लेना और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।